सरकार पूरी तरह असहज हो चुकी है और एक दूसरे पर प्रेशर पॉलिटिक्स जो कहते हैं, जो शब्द होता है प्रेशर पॉलिटिक्स, दबाव की राजनीति, वो नीतीश कुमार आरजेडी पर कर रहे हैं और लालू यादव JDU पर कर रहे हैं। अब खुलकर बात सामने आ गया है, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार तेजस्वी यादव के ऊपर जो चार्जशीट दा, दायर किया गया सप्लीमेंट्री, वो अचानक इस प्रकरण के बीच में कैसे हो गया? एकदम पूरा दृश्य साफ है। पंद्रह दिन से बीजेपी के खिलाफ स्टेटमेंट नहीं देना, मीडिया से मुताबिक नहीं होना, मीडिया के सामने चुप्पी साध लेना, राजगीर चले जाना, बयानबाजी आप देखिए JDU और आरजेडी का, तो आरजेडी को इस बात का आभास हो गया है और लालू प्रसाद यादव को भी इस बात का आभास हो गया है। के के पाठक कह लीजिए, चाहे चंद्रशेखर यादव कह लीजिए, कोई भी कह लीजिए, पटकथा कोई और लिखता है, डायरेक्टर फिल्म का कोई और होता है। ये सारे अभिनेता कलाकार हैं बिहार में जो वही काम करते हैं जो नीतीश कुमार करवाते हैं, और नीतीश कुमार बोलकर नहीं करवाते हैं, स्थितियां ऐसी बना देते हैं कि उनको करना पड़ता है। मलमास का जो मेला लगना है 18 तारीख से अगस्त तक लगेगा मेला, करीब एक महीने का मेला, बड़ा मेला है। और मेला का महत्व आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि लगातार उसके तैयारी को देखने के लिए खुद बिहार के मुख्यमंत्री जा रहे हैं। तेजस्वी यादव को पोस्टर से गायब कर दिया गया राजगीर में, पर्यटन विभाग के मंत्री होते हुए उनको पोस्टर से गायब कर दिया गया। सब जगह नीतीश नाम केवलम चल रहा है, जो है तो नीतीश कुमार। अब आर पार की लड़ाई बिहार में चल रही है JDU और राजद के बीच, और आर पार की लड़ाई जुबान से ही होगी, राजनीति में तो लड़ाई हाथ पर से होता नहीं है, जुबान से ही होता है। अभी सबसे बड़ा सवाल लालू यादव के सामने ये नहीं है कि बिहार में सरकार कैसे बचाए, लालू यादव के सामने सबसे बड़ा सवाल है कि बेटा को जेल जाने से कैसे बचाए।
नीतीश के कड़क अधिकारी के के पाठक और शिक्षा मंत्री के बीच तनाव जो है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है और इस मुद्दे पर JDU और आरजेडी आमने सामने हो चुकी है। नीतीश कुमार के खासम खास मंत्री हैं Ashok Choudhary, वो लगातार आरजेडी के कई लोगों पर जमकर इशारों इशारों में हमला भी कर रहे हैं। और इधर आरजेडी के लालू परिवार के काफी करीबी एमएलसी हैं, biscoman के चेयर भी हैं Sunil Singh, वो भी अब Ashok Choudhary पर जमकर आज उन्होंने हमला कर दिया है। कई आरोप लगाए हैं Ashok Choudhary पर। इसी मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे। लालू प्रसाद यादव बिहार से गायब हैं, तेजस्वी यादव पिछले एक हफ्ते से भारत से बाहर हैं, इधर नीतीश कुमार भी निकल चुके हैं नालंदा में। क्या बिहार में कुछ सुगबुगाहट तेज हो रही है? इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी उदीप तारन हैं। उदीप जी, क्या होने वाला है बिहार में? सभी दिग्गज नेता गायब है, सीएम गायब है, डिप्टी सीएम गायब है, लालू यादव गायब है, क्या होने वाला है?
पटना से सीएम गायब है, बिहार में तो है ना, राजगीर गए हुए हैं।
जी जी
देखिए, के के पाठक वर्सेस चंद्रशेखर यादव होता है पहले, शिक्षा विभाग के मंत्री और अपर सचिव के बीच तनता है, उसके बाद JDU और राजद में तन जाता है, फिर Ashok Choudhary Sunil Singh पर हमला करते हैं, Sunil Singh Ashok Choudhary पर JDU पर हमला करते हैं, उसके बाद छोटू सिंह जो नीतीश कुमार के बेहद करीबी हैं वो राजद को उसकी औकात बताने लगते हैं।
तो आप, और सबसे बड़ी बात कि आज नीतीश कुमार राजगीर गए हुए हैं, मलमास का जो मेला लगना है 18 तारीख से अगस्त तक लगेगा मेला, करीब एक महीने का मेला, बड़ा मेला है।
हम्म।
और मेला का महत्व आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि लगातार उसके तैयारी को देखने के लिए खुद बिहार के मुख्यमंत्री जा रहे हैं।
जी। हम्म।
और जो विभाग इस पूरे मेले का आयोजन कर रहा है, जो विभाग इस पूरे मेले को ऑर्गेनाइज करवाने जा रहा है, पर्यटन विभाग, उसके मंत्री तेजस्वी यादव हैं और जितना पोस्टर लगा है राजगीर के सड़क पर सबसे तेजस्वी यादव गायब है।
हम्म। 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 हम्म।
मलमास का जो मेला राजगीर में लगने जा रहा है अठारह तारीख से, उसमें पर्यटन विभाग का वो मेला है और पर्यटन विभाग के मंत्री तेजस्वी यादव ही गायब हैं।
जी।
हर जगह नीतीश कुमार का फोटो है। आप एक बात मानिए या ना मानिए, सरकार पूरी तरह असहज हो चुकी है और एक दूसरे पर प्रेशर पॉलिटिक्स जो कहते हैं, जो शब्द होता है प्रेशर पॉलिटिक्स, दबाव की राजनीति, वो नीतीश कुमार आरजेडी पर कर रहे हैं और लालू यादव JDU पर कर रहे हैं। अब खुलकर बात सामने आ गया है। और Sunil Singh ने जो आज प्रेस वार्ता किया, दरअसल Sunil Singh का तो भाई Ashok Choudhary से पुराना ही टसन रहा है।
हम्म।
आपको याद होगा, आपको याद होगा बिहार विधान परिषद का वो दृश्य जब राबड़ी देवी से Ashok Choudhary का राड़ हुआ था, क्या क्या Ashok Choudhary अपना आपा खो बैठे थे और उस पर जब Sunil Singh डिफेंड करने आए थे तो Ashok Choudhary ने कहा था कि हम Sunil Singh को नहीं जानते हैं।
जी। जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो आज जान गए होंगे Ashok Choudhary कि Sunil Singh कौन है।
हम्म। हम्म।
Sunil Singh का आप तेवर देखिए, जिस आप गलत बात नहीं बोले हैं।
हम्म।
अगर हकीकत पूछे तो Sunil Singh ने वही बात कहा है जो हकीकत है।
जी।
Ashok Choudhary जो पंचानवे में सहकारिता कोई बड़े मंत्री रहे जिनकी हत्या हो गई थी, उस मामले को खोल करके Sunil Singh ने एक बार बड़ा आग लगाया है इस बार JDU में।
हम्म। हम्म।
Sunil Singh का बहुत लंबा ये मार है, जान लीजिए, तगड़ा मार है JDU के ऊपर।
जी जी।
और JDU इसको अब रिएक्शन तो है ही गया छोटू सिंह का, औकात बता रहे हैं Sunil Singh को।
हम्म।
तो आप इस बात को मानिए या ना मानिए, इस बात पर आप कंक्लूड नहीं कर सकते हैं, लेकिन लगभग ये बात कह सकते हैं कि ये सरकार अब चलने वाली बिहार में है नहीं, JDU और आरजेडी का। क्योंकि सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार तेजस्वी यादव के ऊपर जो चार्जशीट दा, दायर किया गया सप्लीमेंट्री, वो अचानक इस प्रकरण के बीच में कैसे हो गया? मामला तो लैंड फॉर जॉब स्कैम का छह महीना चल रहा है, जांच हो रहा है, पूछ हो रहा है, कभी ईडी कभी सीबीआई कभी कोई कोई इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, अलग अलग एजेंसी। जब बिहार में 24 तारीख को विपक्षी एकता की बैठक होती है, उसके बाद JDU का तेवर बदल जाता है बिहार में, लगता है कि JDU को कोई संजीवनी बूटी मिला है। और उसके बाद से सबसे अहम सवाल है, और सवाल उठ रहा है अब इस पर लगातार जो सीनियर पत्रकार है वो चर्चा भी कर रहे हैं कि इसी ऐन मौके पर तेजस्वी यादव के ऊपर आखिरकार ये जो चार्जशीट है वो क्यों दाखिल किया गया। अगर बीजेपी का ही आप नाम रखिए तो बीजेपी इसी टाइम पर क्यों कर रही है जब बीजेपी अच्छे से ये बात जानती है कि अभी नीतीश कुमार फंसे हुए हैं। मतलब बीजेपी अप्रत्यक्ष रूप से नीतीश कुमार की मदद कर रही है। समझा तो यही ना जाएगा कि नीतीश कुमार की बीजेपी मदद कर रही है। और देखिए हम फिर वही बात रिपीट कर रहे हैं कि हरिवंश नारायण सिंह के मिलने के बाद, जिस दिन हरिवंश नारायण सिंह से नीतीश कुमार की मुलाकात हुई है, उसके बाद से ही बिहार में ज़्यादा राजनीतिक गलियारों में बौखलाहट बढ़ी हुई है। और अब आरजेडी भी देखिए, और आरजेडी ये बात समझ चुका है कि नीतीश कुमार अब मन बना रहे हैं पलटी मारने का।
एकदम पूरा दृश्य साफ है। पंद्रह दिन से बीजेपी के खिलाफ स्टेटमेंट नहीं देना, मीडिया से मुताबिक नहीं होना, मीडिया के सामने चुप्पी साध लेना, राजगीर चले जाना, बयानबाजी आप देखिए JDU और आरजेडी का, तो आरजेडी को इस बात का आभास हो गया है और लालू प्रसाद यादव को भी इस बात का आभास हो गया है कि अब नीतीश कुमार एक बार फिर से फिर से पलटी मार सकते हैं। जो खबरें हम तक आ रही हैं वो अभी अभी आज का खबर बता रहे हैं आपको, यही है कि बीजेपी ने नीतीश कुमार से बिहार मांगा है और बीजेपी नीतीश कुमार को केंद्र में कोई भी जगह दे सकती है, ऊपर के दो पद छोड़ के। यही खबर है। नीतीश कुमार के ऊपर है कि नीतीश कुमार जाते हैं नहीं जाते हैं, इनको तय करना है। लेकिन बीजेपी जो है वो अब ये ऑफर कर रही है, क्योंकि देखिए एक बात समझिए, बीजेपी को भी बिहार में नीतीश कुमार की जरूरत है और पिछले दस महीने के अगर आप कार्यकाल को देखिए तो लगातार JDU जो है वो अंडर प्रेशर ही रही है आरजेडी के। पिछले वीडियो में हमने सारा चर्चा किया, सुरेंद्र यादव से लेकर चंद्रशेखर यादव से लेकर और आलोक मेहता से लेकर और जो दिनारा के विधायक है विजय मंडल, सब लोग तो, और सुधाकर सिंह, सभी तो एंटी JDU ही बोल रहे हैं, एंटी नीतीश कुमार ही बोल रहे थे और वो सह रही थी JDU. लेकिन अब वो सहने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि अब नीतीश कुमार को भी इस बात का आभास हो गया है कि भाई अब पीएम पद के हम प्रत्याशी नहीं है, तो अब यहाँ रहने तो कोई फायदा है नहीं, पांच गो एमपी जीत ही जाएगा मेरा, उससे फायदा क्या होगा। एनडीए में चले जाएंगे तो हो सकता है फिर सोलह एमपी जीता ले, फिर सोलह एमपी जीता ले, लेकिन वही है कि बिहार को कुर्बान करना पड़ेगा, बिहार छोड़ना पड़ेगा उनको, बिहार की गद्दी कुर्बान करनी पड़ेगी। तो यहीं पर मामला फंसा हुआ है, ये चर्चा हो रही है।
तो इन सब के बीच में लालू प्रसाद यादव का क्या प्लान चल रहा होगा? उनके भी दिमाग में कुछ ना कुछ तो चल ही रहा होगा अपने पार्टी को बचाने के लिए।
देखिए लालू या, लालू प्रसाद यादव के पास कोई ऑप्शन नहीं है, he has left with no option. उनके पास क्या विकल्प बचता है बताइए। आज अगर नीतीश कुमार इधर आ ही जाए एनडीए में तो लालू यादव क्या ही कर लेंगे, वही फिर बयान होगा पेट में दांत है और पलटू राम तो नाम इन्हीं लोग का दिया हुआ है, आरजेडी में तेजस्वी यादव ही नाम दिए थे पलटू चाचा, तो यही सब फिर कुछ नया नाम दिया जाएगा नीतीश कुमार को, नया नामकरण होगा, एक नए सिरे से फिर विरोध की राजनीति शुरू होगी, फिर कसमा कसमी होगा, कसम खाया जाएगा, यही सब होगा। और आरजेडी के पास क्या ऑप्शन है? अगर कांग्रेस और वामदल तो वैसे भी उसके साथ है, तो क्या आरजेडी बीजेपी के साथ सरकार बनाएगी? असंभव। तो वैसे भी आरजेडी कुछ नहीं कर सकती है। अभी सबसे बड़ा सवाल लालू यादव के सामने ये नहीं है कि बिहार में सरकार कैसे बचाए, लालू यादव के सामने सबसे बड़ा सवाल है कि बेटा को जेल जाने से कैसे बचाए। पहले प्रायोरिटी अलग था, पहले हो सकता है कि लालू यादव का प्रायोरिटी होगा कि तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बना दिया जाए, लेकिन अब लालू यादव का आज की डेट में प्रायोरिटी है कैसे तेजस्वी यादव को जेल जाने से बचाया जाए, क्योंकि उनके ऊपर जो चार्जशीट दाखिल किया गया है एक्शन होना है, आज हो देर सवेर एक्शन हो सकता है उनके ऊपर। तो उस मामले में तो तेजस्वी यादव अभियुक्त बनाए जाएंगे, अभियुक्त बने ही हुए हैं, हो सकता है कि उनकी अरेस्टिंग हो जाए। जब दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हो सकते हैं तो फिर तेजस्वी यादव क्यों नहीं हो सकते हैं? और उससे बड़ा मामला है, उससे बहुत बड़ा ज़्यादा ज़्यादा बड़ा मामला है, डेढ़ सौ करोड़ का बंगला जिसका रेट, जिसका दाम डेढ़ सौ करोड़ एस्टिमेट किया जाता है, उसको आप चार लाख पर रजिस्ट्री कराए हुए हैं। बहुत गंभीर मामला है। जमीन लेकर रेलवे में नौकरी देने का आरोप है इन लोगों के ऊपर। तो इतना गंभीर मामला है तो लालू यादव को भी इस बात का डर है कि कहीं बेटा जेल में चला जाए। तो उनके लिए बिहार अब प्रायोरिटी नहीं है, बिहार एक गद्दी भी प्रायोरिटी नहीं है। और लोकसभा चुनाव तो अब लालू यादव के लिए प्रायोरिटी वैसे भी नहीं था, अब तो और नहीं रह गया। तो उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज वही है कि तेजस्वी को बचा ले। हो सकता है किसी काम से दिल्ली गए हो या किस काम से गए हो ये नहीं पता, लेकिन अब आर पार की लड़ाई बिहार में चल रही है JDU और राजद के बीच, और आर पार की लड़ाई जुबान से ही होगी। राजनीति में तो लड़ाई हाथ पर से होता नहीं है, जुबान से ही होता है। तो आप खाली आज का देख लीजिए कि सुबह से क्या क्या बयान आया, Ashok Choudhary क्या बोले, Sunil Singh क्या बोले, छोटू सिंह क्या बोल रहे हैं, आप उसी से अंदाजा लगा लीजिए। तेजस्वी यादव को पोस्टर से गायब कर दिया गया राजगीर में, पर्यटन विभाग के मंत्री होते हुए उनको पोस्टर से गायब कर दिया गया। सब जगह नीतीश नाम केवलम चल रहा है, जो है तो नीतीश कुमार। नीतीश कुमार किसी से बात करने को तैयार नहीं है, चुपचाप मुस्कुरा रहे हैं, घूम रहे हैं राजगीर जाकर, मलमास मेला का तैयारी देख रहे हैं। तो क्या कहा जाए इस पर कि बिहार में सब कुछ सही थोड़े चल रहा है, पॉलिटिकल क्राइसिस है, कुछ भी हो सकता है, किसी भी क्षण कोई बड़ा ब्रेकिंग आ सकता है, खबर आ सकता है।
तो ये एक बहाना है शिक्षा मंत्री के के पाठक के बीच के विवाद का।
अब नीतीश कुमार सारा स्क्रिप्ट लिख देते हैं पहले, और उस पर उनके जो मोहरे होते हैं, देखिए मोहरा है ये लोग, के के पाठक कह लीजिए, चाहे चंद्रशेखर यादव कह लीजिए, या कोई भी कह लीजिए, पटकथा कोई और लिखता है, डायरेक्टर फिल्म का कोई और होता है। ये सारे अभिनेता कलाकार हैं बिहार में जो वही काम करते हैं जो नीतीश कुमार करवाते हैं, और नीतीश कुमार बोल कर नहीं करवाते हैं, स्थितियां ऐसी बना देते हैं कि उनको करना पड़ता है। अब अगर अभी चंद्रशेखर यादव और के के पाठक का प्रकरण नहीं हुआ रहता तो ना तो Ashok Choudhary इतना बड़ा बयान देते और ना ही Sunil Singh उसको रिवर्ट करते और फिर ना ही छोटू सिंह को रिवर्ट करना पड़ता। तो ये सारी पटकथा तो लिखते हैं मुखिया जो है वही, और मुखिया कौन है सबको पता है। तो ये पहले से प्री स्क्रिप्टेड था, प्री प्लान्ड था, इसके तहत सारा काम हो रहा है।
तो मान लिया जाए कि जल्दी बिहार में कुछ बड़ा पलटी मारी देखने मिल सकता है।
जल्दी क्या आज भी हो सकता है, कल भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो राजनीति तो इसमें गारंटी वारंटी थोड़े कोई बात का होता है। किसी भी बात को आप राजनीति में अस्वस्थ होकर नहीं कह सकते कि यही घटना घटने जा रही है। नीतीश कुमार भी ये बात नहीं कह सकते हैं कि अगला छह महीना में वो क्या करेंगे। हो सकता है कि उनको पता हो, लेकिन उनके अलावा और कोई नहीं बोल सकता है ये बात कि क्या करेंगे या नहीं करेंगे।
चलिए, तो माहौल जो है कहीं ना कहीं वो बना हुआ है कि सरकार बदल सकती है बिहार में। नीतीश कुमार राजगीर पहुंचे हुए हैं, लालू प्रसाद यादव दिल्ली में हैं, तेजस्वी यादव भारत से बाहर हैं। बहरहाल देखते हैं क्या होता है इस पूरे प्रकरण पर, जो भी खबरें होंगी उस पर चर्चाएं हमारी लगातार बनी रहेंगी। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top. धन्यवाद।